तो हलो नमस्तिया स्नारगु से सेकार केम छोग नना बिग बॉस अभी नहीं शुरू हो रहा है पीवी वाला बिग बॉस ये जिन्देगी का बिग बॉस शुरू हो गया है सब घर में बैठे हैं लेकिन कुछ लोग हैं जो के उलंगन कर रहे हैं अब हाली मैं मैं हाँ पर आया दो दिन की चुट्टी के लिए और चुट्टी हो गए मेरी नहीं हम सब की ये करोना कोवर्ड-19 ने सब की चुट्टी कर दी पहले ऐसा रगा कि फ्लू है खतं हो जाएगा घर चले जाएंगे फिर यह लॉकडाण हुआ जब यह लॉकडाण हुआ तो मामला बड़ा गंबीर बड़ा सीरिस हो गया है क्योंकि यहां पर पुरा खांदान है पुरा परिवार है हमारी अम्मी है हमारी दो बहने हैं उनके बच्चे हैं और कुछ काम related लोग आये थे जो के अब जाके इस करोना वायरिस COVID-19 के अंदर दोस्त बन गए तो यहां पर हमने एक रूल बनाया कि यहां पर जो है वो यहीं पर रहेगा और बाहर का कोई नहीं आएगा और अंदर से कोई बाहर नहीं जाएगा तो लेकिन राशन के लिए जाना पड़ता है अब हमने कुछ वेजटिबल्स के लिए हमारे एक बहुती अजीज करीवी दोस्त को पास में पांचे किलमेटर दूर एक गाउ में बेजा राशन खरीदे के लिए तो आज कल पुलीस का बहुत ज्यादा पहरा है जो कि बहुत अच्छी बात है बहुत अच्छा काम कर रहे हैं अब पास तो था उनके पास गाड़ी का तो वो गए उनको पुलीस ने रोका तो इन्होंने क्या किया कि पुलीस वाले से बात करते वे उन्हें अपना मास निका लिए उनको समझ में आ गया कि जो नहीं करना था उनने किया यहां पर आये उन्हें यह कहानी बयान की और मैंने से कहा कि यह जो कि आपको मना किया गया था करने के लिए वह यह अपने किया और रहायती बेवकूफी की चीज़ की डिमाग से निकल गया है सोचा के बात कर रहा हूं तो मुझ दिखा के बात करूँ जो कि नहीं करना चाहिए था उस वक्त अब जिसको ये बात समझ में नहीं आ रही कि इस को मैं कहां लेके जा रहा हूं वो मेरी बात गोर से सुने किसी भी बीमारी में रिजल्ट पॉजिटिव होना बहुत दुक दाएक बात है और स्पेशली उस बीमारी का जिसका कोई लाज नहीं है लेकिन किसी पॉजिटिव पेशिंट के दिमाग में एक नेगेटिव थाट आ जाना एक उसका सियम खो देना, होप खो देना वो उससे बड़ी बात है और जो पॉजिटिव टेस्टिव पेशिंट है उसका दुख ना समझना वो एंटी हुमन, एंटी इंसानियत है जो पॉजिटिव टेस्टिव पेशिंट है उसके बात यह समझ में आ जाती कि हमने इत्यात नहीं रखा, गल्दी हमसे हो गई और जो नेगिटिव है और इत्यात नहीं रख रहे हैं वो जल्द पॉजिटिव हो जाएंगे, ये गैरिंटी है और फिर अपने पूरे खांदान को ये बिमारी दे देंगे खांदान से महले को, महले से शहर को, शहर से पुरे हंदुस्तान को क्या कहा है गवर्मिन ने, के बाहर मत जाओ, सोशल कैदरिंज ना करो ये ही कहा है न, दोस्तियारों से ना मिलो, आइसोलेशन में रहो, घर में रहो, परिवार के साथ रहो परिवार के साथ बग गुजारो इस अब किस के लिए? उनके लिए? नहीं हम सब के लिए नमाज पढ़ना है घर पर पढ़ो बुजापाट करनी घर पर करो बच्वर में यह सीखा था कि भगवान हमारे अंदर है तो अगर भगवान के घर जाना अल्ला के घर जाना है परिवार के साथ जाना है तो निकलो भाग मनना तो एक दिन सब को है लेकिन क्या कोई मनना चाहता है यह यहाँ पर आके यह बात चेंज कैसे हुई? इंडिया के आवाम को इंडिया के आबादी को कम करना चाहते हो स्टार्टिंग विथ योन फैमिली तुम्हारे बच्चे, तुम्हारे माता-पिता तुम्हारे बुजर्ग जिन्होंने तुम्हें पाल पोस्के बड़ा किया है उनके साथ चुरुआत करोगे अब आब बताव पुलीस का साथ देना, गवर्मेंट का साथ देना डॉक्टर्स का साथ देना जो लोग बैंकों में काम करते हैं उनका साथ देना या नहीं अब वो लोग इस बात का जवाब दो जो के गवर्मेंट की बात नहीं सुन रहे कि वो सही है, गलत है औरेक्ट है रॉंग है नेगिटिव सोच रहे हैं या पॉजिटिव सोच रहे हैं अगर आपके आक्शन सही होते तो ये लॉकडाउन अभी तक के खतम हो गया होता और करोना वाइरिस भी अगर आप ऐसे बाहर नहीं निकलते ग्रूप्स में दोस्तियारों के साथ तो पुलीस वाले आपके पुट्टों पर डंडा नहीं मारते आपको क्या लग रहा है इसमें के पुलीस वाले को मजा रहा है किसने रोका आपको राशन लेने में जाओ ना किसने रोका है खाने पीने का सावा लेने जाओ घर तुरंट आ जाओ, पास में जाओ, किसने रोखा है? मास पहनो, कलवस पहनो, अकेले जाओ गवर्मिन्ट ने ये वादा किया है कि राशन पानी सब को मिलेगा आपको क्या लगता है कि पुलीस वाले डॉक्टर्स, नर्सिस जो बैंक में काम कर रहे हैं, उनको करोना वाइरिस नहीं होगा उनके परिवार को नहीं होगा, लेकिन उनको देखो फिर भी वो 18-18 गंटे काम कर रहे हैं, किस के लिए काम कर रहे हैं? आपके लिए काम कर रहे हैं और वो भी आपको रोखने के लिए नहीं, करोना वाइरिस को फैलने से रोखने के लिए कर रहे हैं क्योंकि ये बिमारी उच नीच, जातपात, अमीर गरीब, छोटा बड़ा, कम उमर, हम उमर, बड़ी उमर, कुछ नहीं देखती आप ये पुलीस वालों की डूटी है, वो निभार हैं, और आपकी डूटी सिर्फ इतनी है कि आप घर पर बैठें, और वो भी आप नहीं निभार हैं मैं कुछ ऐसे लोगों जानता हूँ जो घर के बार कभी नहीं निकलते थे, जब से ये बोला गया है कि घर से बार मत निकलो, उन्होंने निकलना शुरू करती है, ख़वाल है, अब जो डॉक्टर अपनी जान को खत्रे में डाल रहे हैं, पुलीस वाले अपनी जान को खत्र खत्रे में डाल रहे हैं, ये कमाल हैं, डॉक्टर आपकी जान बचने क लिए आए, नर्स आपकी जान बचने क लिए आए, और आपने उनको पत्तर वरसा दिया, जो करोणा से डिटेक्ट हो रहा है, वा, वो होस्पीटल से भाग रहे हैं, भाग के जाओगे कहां, किस और भ अगर ये डॉक्टर तुम्हारे लाज नहीं करते और पुली सडकों पे नहीं होती तो चंद लोगों की वज़े से जिनके दिमाख में ये चल रहा है कि हमें नहीं होगा वो हंदुस्तान के धेर सारे लोगों को लेकर चल बसेंगे देखो मैं उनकी बास समझता हूं जीन पास कुछ खाने को नहीं है बचों को खिलाने को नहीं है अब उन्हें में सलाम करता हूं क्यूंकि वो भी ये जानते हैं कि बरिवार गुजर जाने से बे patents है कि ये बिना खाए पिए ये वक्त गुजर जाए बहुत अच्छा काम हो रहा है और ऐसा लग रहा है कि वाकिए में हिंदुस्तान एक दूसरे से दिल से जुड़ा है लेकिन चंद जोकरों की वज़े से ये बिमारी भैली जा रही है अगर आपके आक्शन ऐसे नही होते तो पुलीस के रिया आक्शन ऐसे नही होते अगर आपके आच्छन रिस्ते नही होते तो हजारों पुलीस वालों को हजारों डॉक्टर्स को नर्शिस को और आवाम को करोना वivasन नही होता इतने लोगोगों काम तमाम नही होता और अभी तक हम सब वापिस से काम पर लग गये होते चाइना से शुरू हुआ है चाइना में कब का खता हो गया लेकिन इन चंदोगों की वज़े से पूरा हिंदुस्तान एक लंबे समय के लिए घर पे बैठेगा मान लिया है बड़े ताकत वरवाब बड़े भाद वरवाब कि इतने बाद वर इतने ताकत वरवाब कि आप अपने परिवार वालों को कांदा दोगे उनकी अर्ति उठाओगे इतना जिगर है आप क्यों आप यम्राज और मलकुल मौत बनना चाहते हो और क्यों अपने परिवार के लोगों पे इननिल्ला है और राम नाम सकते है और ना चाहते हो हर बात के दो पहलू होते है इसके भी दो ही है एक पहलू यह है कि हम सब रहें दूसरा पहलू यह है कि कोई ना रहे आप रिसाइड करो और सब शुक्रियादा करो पुलीस फोस का डॉक्टर्स का नर्सिस का जो लोग बैंक में काम करते हैं उनका रिस्पेक्ट करो उनको जिनको हुआ है और एतियात रखो कि ये आगे ना पहले और दुआ करो कि वो नौबत ना आए जहां पर आपको समझाने के लिए मिलिटरी बुलाई जाए दन्यवाद